Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर मार्केट कैप वाइज देखी जाए तो 6200 करोड़ की यहाँ पे आपको मार्केट कैप देखने के लिए मिलेगी। अब यहाँ पे कंपनी का बिजनेस देखोगे तो नाम से ही साफ हो जाता है, मतलब बेसिक चीज़ है कि यहाँ पे कंपनी शिपिंग बिजनेस में है। यहाँ पे कंपनी के पास 19 वेसल्स हैं और उसके थ्रू यहाँ पे ये क्रूड ऑयल और कई तरह के जो कंटेनर्स होते हैं जिसमें गुड्स इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किया जाता है वो ऑपरेट करते हैं और उससे मेनली यहाँ पे शिपिंग का बिजनेस होता है इनका। अब यहाँ पे फिलहाल अगर देखा जाए कंपनी के अंदर या इंडस्ट्री के अंदर एक कह सकते हो कि पॉजिटिव डेवलपमेंट ये है कि इंडिया के अंदर नए पोर्ट्स बन रहे हैं। नए पोर्ट्स जो बन रहे हैं वो थोड़ा सा लंबी गहराई के साथ बन रहे हैं, क्योंकि गहराई मतलब जो डेप्थ होती है किसी भी ओशन बेड की वो यहाँ पे थोड़ी सी बढ़ाई जा रही है। अब यहाँ पे उससे फ़ायदा क्या होगा? उससे फ़ायदा ये होता है कि अभी जैसे इंडिया में अगर देखा जाए जो करंट पोर्ट्स हैं उसके अंदर गहराई कम है, उसके वजह से होता क्या है कि हम लोग बड़ी शिप्स जो यहाँ पे डॉक नहीं कर सकते क्योंकि उसको भी एक सर्टेन लेवल ऑफ डेप्थ चाहिए। तो होता क्या है यहाँ पे पर बैरल या कह सकते हो पर कंटेनर जो कॉस्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर जब गहराई बढ़ जाएगी हमारे पोर्ट्स की तो हम लोग यहाँ पे बड़ी शिप्स डॉक कर पाएंगे और यहाँ पे शिपिंग कॉर्पोरेशन जैसी कंपनीज को क्या फ़ायदा होगा, ये अगर बड़ी शिप्स वहाँ पे फिर अपना इंट्रोड्यूस करते हैं, लेकिन ये फ़ायदा तभी मिल पाएगा जब यहाँ पे बड़ी शिप्स इंट्रोड्यूस करेंगे। तो बड़ी शिप इंट्रोड्यूस करने से क्या होगा, यहाँ पे इनका जो पर कंटेनर कॉस्ट है वो काफ़ी हद तक नीचे आ जाएगा, तो इससे थोड़ा बहुत कंपनी का मार्जिन बढ़ सकता है। अब देखने वाली बात होगी कि कैसे डेवलपमेंट्स होते हैं, ये चीज़ होने में भी टाइम लगता है। वेसल्स खरीदना, नए बनाना इतना आसान काम नहीं होता, टाइम टेकिंग चेंज चीज़ होती है और उसमें कई सारा केपेक्स भी करना पड़ता है। अब यहाँ पे फिलहाल अगर स्टॉक की पी देखोगे तो 7 के आसपास की है। आरओसी और आरओई यहाँ पे अगर देखा जाए 10 और 13% के आसपास ठीक ठाक है, मतलब बिजनेस जिस हिसाब से है कंपनी का उस हिसाब से आरओसी और आरओई दोनों ही ठीक है। यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग 63% है, सेल्स ग्रोथ 9% और प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे 29% की देखने के लिए मिल रही है। थोड़ी सी सेल्स ग्रोथ कम है और इसीलिए यहाँ पे हमें लगता है स्टॉक की पी भी थोड़ा सा लोअर साइड पे ही है, क्योंकि जब तक अच्छे तरह से सेल्स ग्रोथ नहीं बढ़ रही है उसके अ, सिर्फ प्रॉफिट ग्रोथ से इतना ज़्यादा हमें नहीं लगता है कि स्टॉक की पी भागती है। अब यहाँ पे सितंबर क्वार्टर के रिजल्ट की बात करें तो थोड़ा सा यहाँ पे सेल्स डाउन थे और उसकी वजह से यहाँ पे कंपनी का नेट प्रॉफिट भी डाउन जाता नजर आ रहा है। उसके साथ साथ सबसे मेजर जो यहाँ पे इशू है वो यहाँ पे फिलहाल ये है कि कंपनी का यहाँ पे अगर आप लोग देखो तो मार्जिन भी नीचे गिरते जा रहा है। फ्रेट कॉस्ट एक बहुत बड़ी यहाँ पे चीज़ होती है, मतलब पेट्रोल का दाम ऊपर जाता है नीचे जाता है, उससे यहाँ पे कंपनी को क्रूड का दाम अगर बोला जाए इन, अब, तो उससे थोड़ा बहुत इम्पैक्ट पड़ता है यहाँ पे कंपनी का मार्जिन्स के ऊपर। अब यहाँ पे नेट प्रॉफिट के अंदर देखा जाए तो ट्रेलिंग 12 मंथ में भी थोड़ा सा यहाँ पे कंपनी लैग कर रही है 2023 के रिजल्ट से। अगर यहाँ पे देखा जाए तो सिर्फ 5200 है, 2023 में 5700 था और उसके चलते यहाँ पे आप लोग को नेट प्रॉफिट भी थोड़ा सा मतलब ऑलमोस्ट सेम देखने के लिए मिलेगी, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चेंजेस देखने के लिए नहीं मिलेंगे। और तो ट्रेलिंग 12 मंथ में अगर देखा जाए तो मार्जिन यहाँ पे 29% की है, बट अगर नेक्स्ट दो क्वार्टर यहाँ पे फिर से अगर मार्जिन कम आते हैं तो अल्टीमेटली ट्रेलिंग 12 मंथ या मतलब आने वाले मार्च में कंपनी का मार्जिन थोड़ा सा लोअर साइड पे जा सकता है। एफ आई की होल्डिंग यहाँ पे ठीक ठाक है, डी आई की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है, प्रमोटर्स की होल्डिंग सेम ही है, पब्लिक की होल्डिंग 21 से बढ़ के यहाँ पे 26 के आसपास आते नजर आ रही है। फिर से कोई ऐसे बहुत मेजर चीज़ नहीं है यहाँ पे, बस ये है कि कंपनी ने सॉरी डी आईज ने यहाँ पे एग्जिट की है कहीं हद तक पोजीशन। अब यहाँ पे पिछले बार हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है, यहाँ पे एक ये छोटा सा टारगेट रहेगा, उसके बाद ये टारगेट देखने के लिए मिल सकता है। ये दोनों ही टारगेट हम लोग को देखने के लिए मिला। थोड़ा सा कंपनी और ऊपर गई, लेकिन फिर यहाँ से रेजिस्टेंस लेके आप देखेंगे तो नीचे आते नजर आ रही है। अब पुरानी ड्राइंग्स हटा देते हैं, यहाँ पे अगर फिलहाल देखा जाए तो हमारा ये एक अच्छा रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करते तभी आप लोग यहाँ पे फर्दर किसी भी तरह की बाइंग कर सकते हो। ऑल्दो थोड़ा सा हमें लगता है कि कंपनी के अंदर अभी थोड़े बहुत इश्यूज रह सकते हैं, तो बहुत लॉन्ग, एक तो ऐसी चीज़ है कंपनी की बहुत लॉन्ग टर्म में अगर आप लोग बाय करते हो तो धीमे धीमे रिटर्न आपको मिलेंगे, बहुत तेज़ी से रिटर्न यहाँ पे मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। अब यहाँ पे अगर फिलहाल देखा जाए क्या करना चाहिए, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाय किए हो तब तो उसमें परेशान होने की कोई बात नहीं है। स्विंग ट्रेड की बात की जाए तो वन आप लोग वन वन फिफ्टी नाइन के ऊपर यहाँ पे बाइंग कर सकते हो। थोड़ी सी अर्ली अगर बाइंग करना चाहते हो तो इन वाले लेवल्स के ऊपर भी यहाँ पे बाइंग कर सकते हो छोटा सा, फिर ये टारगेट होगा और उसके बाद यहाँ पे फर्दर आप लोग 15-20% तक का टारगेट और रख सकते हो। थोड़ा सा एक चीज़ ध्यान रखना कि कंपनी अगर इन वाले लेवल्स के नीचे जाती है तो फिर टू हंड्रेड ई एम ए तक भी आपको कंपनी आते नजर आ सकती है, मतलब ऑलमोस्ट फिर वन एटीन या वन फिफ्टीन वाले लेवल्स तक आते नजर आ सकती है आपको कंपनी। इसी के साथ फिलहाल अभी चलेंगे, मिलेंगे अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.